हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एक्सरसाइज 3.1। 3.1 आज में आज हम लोग पढ़ेंगे write the numbers correctly in columns and subtract. तो सबसे पहले इस नंबर को हम करेक्टली कहाँ पर लिखना है वो लिखेंगे, उसके बाद इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। जैसे 8 फ्रॉम 49, 8 फ्रॉम 49, तो इसमें 2 डिजिट है 49, तो हमें समझ में आ रहा है कि 9 जो है 1 से और 4 जो है 10 से, और 8 यहाँ कुछ भी नहीं दिया, तो 8 हमारा 1 से और 8 के बाद यहाँ हम एक 0 लिखेंगे तो ये हमारा टेंस हो जाएगा। तो आप ये जानते हैं कि सब्ट्रैक्ट में हम लोग बड़े वाले अंक को पहले लिखते हैं, नंबर को पहले लिखते हैं और छोटे वाले को नीचे में लिखते हैं। तो इसमें 8 और 49 में हमारा बड़ा कौन सा है, 49। तो सबसे पहले हम 49 वाले को लिखेंगे, तो पहले वंस वाले को वंस वाले कॉलम में लिखेंगे, तो 9 हमारा वंस है तो उसको हम वंस के कॉलम में लिखेंगे। 4 हमारा टेंस के कॉलम में जाएगा। इसी तरह से 8 हमारा जो है वंस के कॉलम में जाएगा, तो यहाँ हम 9 के नीचे लिखेंगे। और टेंस के कॉलम में कुछ भी नहीं है तो हम यहाँ 0 पुट कर देंगे। उसके बाद हम पहले वंस वाले कॉलम को सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर टेंस वाले कॉलम को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो 9 में से हम 8 अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा यहाँ आएगा 1, और 4 के नीचे हमारा कुछ भी नहीं है टेंस में, तो 4 का अगर 4 से 0 सब्ट्रैक्ट हो कुछ भी हो तो वो 4 ही लिखाएगा, तो हम यहाँ 4 लिखेंगे। सेकेंड नंबर में हमारा है 34 फ्रॉम 57, तो 34 एंड 57 में हमारा बड़ा कौन सा है, 57। तो हम पहले 57 वाले को लिखेंगे, तो 57 का 1 से हमारा 7, तो उसको वंस वाले कॉलम में लिखेंगे। और 34 का वंस है हमारा 4, तो हम 4 को वंस वाले कॉलम में लिखेंगे। फिर हमारा 5 है, तो 5 को हम टेंस के कॉलम में लिखेंगे और ये 3 को हम इधर नीचे टेंस के कॉलम में लिखेंगे। उसके बाद हम पहले वंस वाले को करेंगे, तो 7 में से 4 अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आएगा 3, और 5 में से 3 हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 2। इसी तरह से हमारा तीसरा नंबर है 43 एंड 78, तो 43 एंड 78 में हमारा बड़ा कौन सा है, 78। तो हम सबसे पहले 78 को लिखेंगे, तो 78 का हमारा 1 से 8, तो 8 लिखें, और 7 क्या है, टेंस, तो हम टेंस वाले में 7 को लिखेंगे। 43 में 3 है हमारा वंस, तो हम वंस वाले में कॉलम में 3 को लिखेंगे और 4 को टेंस वाले कॉलम में लिखेंगे। ये तो आप लोग वंस टेंस पढ़ ही चुके हैं कि ये जो लेफ्ट से पहला ये हमारा वंस है, ये सेकेंड वाला टेंस है। तो वंस वाले को वंस वाले कॉलम में लिखना और टेंस वाले को टेंस वाले कॉलम में लिखना है। फिर पहले वंस वाले कॉलम को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और बाद में फिर हम टेंस वाले सब्ट्रैक्ट को कॉलम को सब्ट्रैक्ट करेंगे तभी हमारा आंसर आएगा। और ये भी आपको देखना है कि सब्ट्रैक्ट में हमको क्या करना है, बड़े वाले को पहले लिखना है, ऊपर में लिखना है और छोटे वाले को नीचे लिखना है। तो एट में से थ्री हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आएगा फाइव, और सेवन में से फोर हम करेंगे तो हमारा आएगा थ्री। तो इस तरह से हमने तीन बना दिया है और ये सारे आपको इसी ट्रिक से बनेगा। सबसे पहले आपको देखना है कि बड़ा कौन सा है, तो बड़े वाले को ऊपर और छोटे वाले को नीचे लिखना है। उसके बाद वंस वाले को वंस वाले कॉलम में करना है और टेंस वाले को टेंस वाले कॉलम में करना है। जब वंस टेंस वाले कॉलम को आप पुट कर लोगे उसके बाद वंस वाले कॉलम को पहले आपको सब्ट्रैक्ट करना है, फिर टेंस वाले कॉलम को बाद में सब्ट्रैक्ट करना है। तो इस तरह से अगर आपको सिर्फ वंस दिया रहेगा तो आपका जैसे यहाँ एट वंस दिया हुआ तो आप यहाँ डाल दिए, और सेकेंड वाला टेंस नहीं दिया तो आप जीरो पुट कर सकते हैं। कभी-कभी नहीं दिया है तो आपको जीरो पुट करना है और लिख देना है। उसके बाद हम लोग कैरी वाला पढ़ेंगे, re regroup the ones and subtract the growing. तो यहाँ पर भी आपका इसी तरह से है, वंस में सिक्स है और नाइन है और यहाँ टेंस में सिर्फ थ्री है, तो हम नीचे जीरो पुट कर देंगे। उसके बाद अगर हम घटाएंगे तो कैरी वाला है तो सिक्स नाइन तो जाएगा नहीं, तो हम क्या करेंगे थ्री से वन लेंगे। जब हम थ्री से वन लेंगे तो ये टेंस है ना, थर्टी है, तो थर्टी में से हम टेंस लेंगे, वन टेंस लेंगे, तो वन टेंस लेंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये सिक्सटी में चेंज हो जाएगा। सिक्सटी में कैसे चेंज हो जाएगा वो हम आप लोग को पहले बता चुके हैं कि ये सिक्सटीन में कैसे चेंज होता है, क्योंकि यहाँ थ्री टेंस है, थ्री टेंस में से वन टेंस लेंगे तो मतलब वन टेंस मतलब टेन, और टेन में सिक्स ऐड किए तो सिक्सटीन। तो अब सिक्सटीन में से हम नाइन को घटाएंगे तो सिक्सटीन में से नाइन घटाएंगे तो हमारा यहाँ आएगा सेवन, यहाँ हमारा कितना बच जाएगा टू, तो हम यहाँ लिखेंगे टू। इसी तरह इसमें भी करना है, फोर में से सिक्स तो जाएगा नहीं, तो हम क्या करेंगे सेवन में से वन कैरी करेंगे, तो टेन से अगर हम कैरी किए तो यहाँ पर भी हमारा फोर्टीन हो जाएगा। फोर्टीन में से फिर हम जब सिक्स घटाएंगे तो हमारा आंसर आएगा एट, एट आ जाएगा। फिर यहाँ आपका सेवन की जगह कितना बचेगा, क्योंकि हमने टेंस वन टेंस दे दिया तो यहाँ हमारा सिक्स टेंस बचेगा। तो सिक्स टेन में से थ्री टेंस अगर हम घटाएंगे तो हमारा कितना आएगा थ्री। उसके बाद है हमारा यहाँ sixty two and forty five, तो टू में से फाइव तो जाएगा नहीं, तो फिर हम इसमें से लेंगे तो ये हमारा ट्वेल्व हो जाएगा। ट्वेल्व में से फाइव अगर हम घटाएंगे तो हमारा आएगा यहाँ सेवन, सेवन। यहाँ हमारा कितना टेंस बचेगा, सिक्स टेन में से वन टेंस दे दिए तो यहाँ हमारा फाइव टेंस बचेगा। फाइव टेंस में से अगर हम फोर टेंस घटाएंगे तो हमारा आएगा वन। तो इस तरह से हम थ्री पॉइंट वन का जो Subtraction है ये कंप्लीट करेंगे और कैरी वाला भी कंप्लीट करेंगे। So thank you all of you.